यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ घर्याना के स्टार्ट सुलेक्शन कमिशन में 7 दिसंबर 2017 से पहले के सभी भरतियों पर अबार्थिक रूप से कमजोर लोगों को आरक्षन का फायदा मिल सकेगा कोट ने आज सुनवाई में ये कहा है कि 7 दिसंबर 2017 से पहले के सभी मामलों में इसका फायदा मिलना चाहिए वकिल गोबिन पराशर ने ये बताया कि 7 दिसंबर 2017 को कोट ने कालिंदी वर्षिष्ट की एक पेटीशन पर इस मामले में स्टे दे दे दिया था जिसके चलते उस समय की भरती और पूर के आवेदन और विग्यापन में भी हर्याना स्टाफ सेलेक्शन कमिशन इसका फायदा नहीं दे रहा था पर अब कोट के आदेश पर इसका फाइदा भी आर्थियों को मिलेगा जिसके चलते करीबन तेरह सो से ज्यादा लोगों को ये फाइदा मिल पाएगा तो अपने आप में ये बड़ी ख़वर उन लोगों के लिए भी हैं जो जनरल केटेगरिस आती हैं आर्थिक रूप से पिछड़े हैं आमदरी तनी नहीं है उनकी और जहां इस मामले को लेकर पहले स्टे लगाया गया था हाई कोट के द्वारा एक याचिका करता के द्वारा याचिका दायर की गई थी और कहा भी गया था कि जो पचास फिजड़े से ज़्यादा ये जो आरक्षन जाता है और किसी भी तरह जो आर्थिक अधार पर यारक्षन नहीं दिया जाता है समविधान में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है आर्थिक पिछड़े पन को लेकर फैसला दे दिया है कि जितनी भी साथ दिसंबर 2017 से पहले की भरतिया निकाली गई थी एचससी के द्वारा उन पर अब जो है भरतिया हो सकती है जो तेरह सो के करीब अभ्यारती है उनको काफी फाइदा भविश्य में हो सकता है अब देखना होगा कि किस तरह का प्रोसेस इ निकालता है और किस तरह से भरती होती है आज देखिए आज एक बड़ा इतिहासिक फैसला माननिय हाई कोट ने दिया है मेरे साथ में पंदत हरीराम दिक्षित हैं जो इबीपी वाली लड़ाई लड़ रहे थे और आज हम माननिय हाई कोट का सर जुका के ये निरने स्विक करते हैं और माननिय मुख्यमंत्री जी का हम धन्यवाद करते हैं कि उन्हों ने ये 1370 जो बच्चे जिनका सेलेक्शन हो गया था कुछ पोस्टों का रिजल्ट शुरुका हुआ था और आज के माननिय हाई कोट के निरने के बाद वो सब निरने इनके हक में हो गये हैं और आ कर्मेंट जब तक कुछी कुछी आदेश में क्लैरिफिकेशन ना हो उसको लागू नहीं कर सकती है चाहिए वह एचसेसी हो एचस्पीएसी हो या कुछ कॉर्पोरेशन हो उनमें सभी में ये एफेक्ट था और उन्होंने माननिय नयले का जो न्यूज पेपर में आया और फ इसको रोक लिया गया था और आज क्लैरिफाई कर दिया है तो अभी हर्याना गोवर्मेंट इसके बारे में जरूर एक्शन देए